करोणों श्रद्धालू विश्व के कोने कोने से काशी आते हैं। बारवी शदाब्दी में जब सनातन संस्कृती का सूर्य अपने चर्मोत कर्ष पर था, तब सर्व प्रथम कुछ आतताईयों की कुद्रिष्टी काशी पर पड़ी। और काल के वजर को स्वैम महा काल को भी जहिलना पड़ा। परन्तु इस रक्त रंजित काल में भी अदम्य आस्थावानों ने काशी विश्वनात मंदिर की जियोती को अखंड बनाये रखा। जिसमें सबसे प्रमुक भुमिका निभाई इंदोर की महारानी अहिल्या बाई हुलकर ने जिन्होंने 1777 में शिरीकाशी विश्वनात मंदिर का भव्य निर्मान कराया। महाराजा रंजी सिंग ने 1835 में मंदिर की शिखर को स्वन मंदित करवाया। अपने नए मंदिर में प्रतिष्टित बाबा विश्वनात पुना पूरे विश्व से अपने भगतों को आकर्शित करने लगे। समय के साथ शधालूमों के जन सहलाब के समक्ष काशी की गलियां संकरी पढ़ने लगी। प्राचीन मंदिर अतिक्रमण में चिपते चले गए और बाबा विश्वनात का दर्शन भगतों के लिए दुरगम होता चला गया। 1916 में जब महात्मा गांधी काशी विश्वनात का दर्शन करने आये तो इस शेत्र को देखकर उनका मन बहुत व्यथित हुआ। काशी हिंदू विश्व विध्याले में अपने वक्तविय में अपनी इस पीड़ा को व्यक्त करने से वो अपने आपको रोक नहीं पर। मागंगा से जल भर कर सीधे बाबा विश्वनात को अर्पित करने की परंपरा थी जो कालांतर में अनियोजित निर्मान के कारण अवरुद्ध हो गए। प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने लोक आस्था से जुड़ी इस विशिष्ट प्रथा को पुनर जीवित करने का निर्मने लेते हुए मागंगा को बाबा काशी विश्वनात से पुना मिलाने का संकल्प लिया। प्रधान मंतरी ने जबी मुझे समझाया तो एक कागज निकालके उन्होंने अपने पैन से पहले ड्राइंग बनाया। सामने थी चनोतियों की विशाल परवत श्रिंख लाएं। पांश लाग स्क्वाइर फिट में विस्तारेत काशी विश्वनात धाम परियोजना को बनाने के लिए आवश्यक था एक हजार से ज्यादा भवन मालिकों को स्थानां तरण के लिए सम्मान पूर्वक सैमत कराना, अतिक्रमित मंदिरों को मुक्त कराना, सघन आबादी की बीच जरजर हो चुके प्राचीन मंदिरों को बचाते हुए संक्षिप्त समय में नव निर्मान कराना, मानेनी ये प्रधान मंतरी ने समवाद और समन्मे का अदभुत मंतर दिया, उनकी इस दूर दृष्टी से बाबा का धाम टीजी से अपनी पूर्टा की ओर बढ़ने लगा। परियोजना की प्लानिंग, डिजाइनिंग और आर्किटेक्चर में पग पग पर मानेनी ये प्रधान मंतरी ने अपना स्पष्ट दृष्टिकोन रखा। उनके मार्ग दरशन में पूरा परिसर दिव्यांगों के लिए सुगम्य बनाया गया। करोना काल में भी विकार्य की प्रगती का उनलाइन अवलोकन करते रहे। प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी का निश्य अटल था और बाबा विश्वनात पर विश्वास अडिग। दोरि बसत सदा संग भास्मल सता अंग अंग शी सगंग केद रंग भाहन विशभागे। शंकर महदेवदे। शंकर महदेवदे। समस्त विश्व के शिव भक्तों का स्वप्न आज पूर्ण रूप ले चुका है। भगवान शिव का गंगा से मिलन पुना संभव हो गया है। इस भगीरत प्रयास की सबसे प्रमुक विशिष्टा ये है कि गत चार वर्षों की इस पूरी अवधी में कभी भी दर्शनार्थियों के दर्शन बाधित नहीं हुए और इस प्रक्रिया में जो प्राचीन मंदिर एवं विग्रह पाए गए उन्हें इस संकुल का भाग बनाकर परिसर की भव्यता और सुंदर्ता को और भी सम्रिद्ध कर दिया गया। काशी विश्वनाद धाम काशी की अविनाशी परंपरा में नवचेतना का संचार करता है। भारत के इतिहास की इस प्राचीन पुस्तक में समस्त त्रासदियों के बाद अब जाकर एक स्वन्यम अधिहाय जुड़ा है। और आज जब भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री शिरी नरेंदर मुदी इसके नए स्वरूप का अनावरण कर रहे हैं। तो आईए हम सम मिलकर इस एतिहासिक उत्सव के साक्षी बनी और महान सनातन संस्कृती की दिव्य प्रभा से पूरे विश्व को आलोकित करें।